Hello guys, welcome back. तो जैसा कि आप लोग जानते हैं, ये एक कोर्स हमने स्टार्ट किया हुआ है सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन के बारे में। तो ये course beginner to advance level है और फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो आज इस कोर्स की जो है वो लास्ट वीडियो है, क्योंकि पिछली वीडियोस के अंदर मैंने आपको बताया था कि एसईओ किसे कहते हैं और फिर ये बात डिस्कस की गई थी कि सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन के लिए आपको कौन-कौन सी चीज़ें दरकार होंगी। तीन स्टेप्स जो हैं वो हमने फॉलो किए, keyword research, फिर उसके बाद जो है उन कीवर्ड्स को ऑप्टिमाइज़ किया। अब आखिरी स्टेप जो है, जो चौथा स्टेप है, वो है off page optimization, how to do off page SEO। और इसको इस तरह भी कहते हैं कि how to create high quality backlinks. Backlinks किस तरह बनाते हैं, backlinks क्या होते हैं, off page SEO क्या होती है, तो ये हम आज की इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स, backlinks जो हैं, इसकी जो आसान इसको समझने का जो डेफिनेशन है वो यही है कि बैकलिंक का मतलब होता है कि आपकी वेबसाइट इंटरनेट पर किसी दूसरी वेबसाइट के साथ कनेक्टेड हो। जस्ट सिंपल, ये बैकलिंक का मतलब है कि आपने अपनी वेबसाइट को किसी दूसरी वेबसाइट के साथ कनेक्ट करना होता है। Backlinks बनाने में भी यही होता है कि हम अपनी वेबसाइट को दूसरी वेबसाइट के साथ कनेक्ट कर देते हैं। तो ये सिंपल बैकलिंक की जो है वो डेफिनेशन है और ऑफ पेज ऑप्टिमाइजेशन भी इसी इसी का नाम है। तो backlinks का क्या फ़ायदा होता है? Backlinks बनाने का फ़ायदा ये होता है कि आपकी वेबसाइट जब किसी दूसरी वेबसाइट के साथ कनेक्टेड होगी तो गूगल को ये सिग्नल जाएगा कि ये वेबसाइट जो है इसका कंटेंट जो है ये वैल्यूएबल है, क्योंकि कोई और वेबसाइट जो है वो आपकी वेबसाइट को प्रेफर कर रही है। तो जितनी ज़्यादा backlinks आपकी होंगी, जितनी ज़्यादा वेबसाइट्स आपकी वेबसाइट को प्रेफर करेंगी, उतना ज़्यादा गूगल की नज़र में आपकी वेबसाइट की वैल्यू जो है वो बढ़ती जाएगी। तो जब आपकी वेबसाइट की वैल्यू बढ़ेगी तो गूगल आपको फर्स्ट पेज पर रैंक कर देगा। तो ये सिंपल सी डेफिनेशन है कि backlinks किससे कहते हैं।
फिर उसके बाद जो है ये मैंने आपको बताया कि इनकी इम्पोर्टेंस क्या है। अब आते हैं कि backlinks क्रिएट कैसे किए जाते हैं, किस तरह आप अपनी वेबसाइट को किसी दूसरी वेबसाइट के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले तो ये है कि आप एक नोट पैड के अंदर अपनी वेबसाइट के बारे में थोड़ी सी डेफिनेशन लिख लें और अपनी वेबसाइट का यू आर एल जो है ना वो उसमें लिख लें। अब हमने क्या करना है कि हमने अपनी वेबसाइट को दूसरी वेबसाइट्स के साथ कनेक्ट करना है। वो कनेक्ट करने के लिए आपने गूगल पर आ जाना है। गूगल पर आपने लिखना है, सबसे पहले तो आपने कीवर्ड लिखना है जो आपकी वेबसाइट के मुतालिक है, जिस टॉपिक पर आपकी वेबसाइट है वो आपने कीवर्ड लिखना है। फिर आपने कोमा, डबल कोमा, फिर आपने कमेंट एल यू वी और फिर इसको क्लोज़ करना है और इसी तरह रिसेंटली पोस्टेड भी इन कोमास के साथ जो है ना आपने लिख देना। तो बेसिकली ये क्या चीज़ है, तो कमेंट डॉट एल यू वी ये एक प्लगइन है जो कि वर्डप्रेस में यूज़ करते हैं लोग, जिसके ज़रिए हम उनकी वेबसाइट्स के ऊपर जो है वो कमेंट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर जाकर अपना सबसे पहले तो कीवर्ड डालेंगे। मैं डालता हूँ डिजिटल मार्केटिंग, डिजिटल मार्केटिंग। तो अब मेरे सामने जो है वो काफ़ी वेबसाइट्स जो हैं वो ओपन हो चुकी हैं। तो अब मैंने क्या करना है, मैंने अपनी वेबसाइट को इन वेबसाइट्स के साथ कनेक्ट करना है, लिंक बनाना है, बैकलिंक बनाना है। इसको मैं ओपन इन न्यू टैब करूँगा। तो आपने क्या करना है, सबसे नीचे चले जाना है कमेंट सेक्शन के अंदर। कमेंट सेक्शन में जाने के बाद आपने वही जो नोटपैड के अंदर आपने डिस्क्रिप्शन तैयार की थी उसको कॉपी करके आपने पेस्ट कर देना। यहाँ पे आपने जो है ना वो अपना नाम लिख देना है, ईमेल डाल देना। फिर यहाँ पे आपने क्या करना है, अपनी वेबसाइट का यूआरएल पेस्ट कर देना है। मेरी वेबसाइट का ये यूआरएल है, इसको मैं कॉपी करता हूँ और यहाँ पे इसको मैं पेस्ट कर देता हूँ। अब मैं क्या करूँगा, पोस्ट कमेंट कर दूँगा।
तो अब कुछ ही देर के अंदर जो है वो मेरा कमेंट जो है वो यहाँ पर अपीयर हो जाएगा। तो ये मेरी वेबसाइट के लिए जो है वो एक बैकलिंक क्रिएट हो गया। तो इसी तरह आप बहुत सारे backlinks जो हैं वो क्रिएट कर सकते हैं। लेकिन बैकलिंक क्रिएट करते वक्त आपने एक चीज़ जो है वो मद्देनज़र रखनी है, वो ये कि आपने हमेशा उसी वेबसाइट पर बैकलिंक क्रिएट करना है जिस वेबसाइट की डोमेन अथॉरिटी और पेज अथॉरिटी ये ज़्यादा हो। आपने उसी वेब, जैसे अभी ये इसकी डोमेन अथॉरिटी 56 है, तो इस वेबसाइट पर अगर आप जो है वो अपना लिंक क्रिएट करेंगे तो गूगल को ये सिग्नल जाएगा कि भाई ये वेबसाइट जिस वेबसाइट के साथ कनेक्टेड है उसकी डोमेन अथॉरिटी बहुत ज़्यादा है, तो लिहाजा वो आपकी डोमेन अथॉरिटी भी क्या हो जाएगी, इंक्रीज़ हो जाएगी। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि दूसरा स्टेप, आप अब अगर आपको ये समझ नहीं आ रहा कि ये किस तरह शो हो रहा है यहाँ पे backlinks वगैरह और डोमेन अथॉरिटी, तो ये मैंने keyword research वाली वीडियो के अंदर आपको बताया था कि ये एक मोज बार एक प्लगइन है, इसको आपने इंस्टॉल करना है तो आपको ये सारी डिटेल्स जो हैं वो पता चल जाएंगी। तो अब दूसरा मेथड जो है वो बैकलिंक क्रिएट करने का वो कौन सा है, तो वो भी बड़ा इजी मेथड है। उसके लिए आपने जाना है एक वेबसाइट के ऊपर। इस वेबसाइट का नाम है एस सुपर टूल्स। यहाँ पे जाके आपने अकाउंट क्रिएट करना है। मैंने तो अकाउंट क्रिएट किया हुआ है, तो ये फ्री ऑफ कॉस्ट वेबसाइट है। अकाउंट क्रिएट करने के बाद आपने जाना है SEO पर और यहाँ पे backlinks लिस्ट। तो इस दूसरे मेथड में हम क्या करेंगे, दूसरे मेथड में हमने करना क्या है कि हमने दूसरी वेबसाइट्स पर जाकर प्रोफाइल एक क्रिएट करना है, एक अकाउंट बनाना है और उसके अंदर अपनी वेबसाइट का URL पुट कर देना है। तो इससे भी जो है वो एक बैकलिंक जो है वो क्रिएट हो जाएगा। तो अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर बहुत सारी वेबसाइट जो हैं वो हमारे सामने आ गई हैं। तो तकरीबन साढ़े छः सौ वेबसाइट ऐसी मौजूद हैं जिन पर आप बैकलिंक क्रिएट कर सकते हैं। तो बैकलिंक क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपने ओपन करना है, यहाँ से किसी भी वेबसाइट को ओपन करें, मैं इसको ओपन करता हूँ। फिर यहाँ पे जाने के बाद तमाम वेबसाइट्स का तकरीबन जो है वो पैटर्न एक जैसे ही है, तरीका एक जैसे ही है। तो आपने जाना है रजिस्टर पे, यहाँ से आपने इसको साइन अप करना है, रजिस्टर पर क्लिक करना है, अपना यूज़र नेम डालना है।
इसी तरह अपना ईमेल। ईमेल मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा कि आप टेम्परेरी ईमेल जो हैं वो यूज़ करें। टेम्परेरी ईमेल यूज़ करने के लिए आपने गूगल पे लिखना है टेम्प मेल। इस तरह आपको जो है वो अपना पर्सनल ईमेल जो है वो बार बार यूज़ करने की ज़रूरत नहीं होगी। आप एक टेम्परेरी ईमेल यूज़ कर सकते हैं backlinks बनाने के लिए। तो इस वेबसाइट पर अब हमें ये एक टेम्परेरी ईमेल मिल गया, इसको हम कॉपी करेंगे और यहाँ पे जाके इसको हम पेस्ट कर देंगे। पासवर्ड अपनी मर्ज़ी का कोई भी आप रख सकते हैं। निकनेम भी आप चूज़ कर लें, I am not a robot. अब रजिस्टर पर क्लिक कर दें। अब यहाँ पर आपका एक अकाउंट जो है वो क्रिएट हो गया है। अब आपने सबमिट ए स्टोरी पे जाना है, या फिर आप माय अकाउंट में जाके भी जो है वो अपनी वेबसाइट जो है उसका लिंक जो है वो पुट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे इन्होंने ऑप्शन नहीं दिया हुआ। तो हम क्या करेंगे, सबमिट ए स्टोरी पे जाएंगे। तो देख रहे हैं आप कि वेबसाइट यूआरएल, यहाँ पे आपने अपनी वेबसाइट का यूआरएल कॉपी करके पेस्ट कर देना है। टाइटल आपने कोई भी डाल देना है जो आपकी वेबसाइट के रिलेटेड हो। Marketing free of cost. Category आपने कोई भी सिलेक्ट कर लेनी है और लोकेशन भी आपने जो आपकी टारगेटेड लोकेशन हो वो आपने सिलेक्ट कर लेनी है। फिर डिस्क्रिप्शन के अंदर वही डिटेल्स जो आपने पहले से रखी हुई हैं लिख कर। इससे आपका काम जो है वो जल्दी हो जाएगा, फास्ट हो जाएगा। तो ये मेरे ख्याल से कह रहा है कि इसको हमने थोड़ा इंक्रीज़ करना। I agree, I am not a robot. यहाँ पे टैग्स भी ऐड करने हैं, तो डिजिटल मार्केटिंग और ऑनलाइन बिजनेस फ्री कोर्स।
ये टैग्स जो हैं ये मैंने ऐड कर दिए। अब इसको प्रीव्यू एंड सबमिट पे क्लिक कर देंगे तो अब ये हमारा एक बैकलिंक जो है वो क्रिएट हो गया। ये देख रहे हैं आप हमारी वेबसाइट का यूआरएल भी जो है वो यहाँ पे शो हो रहा है। तो ये था दूसरा मेथड। इसी तरह आपने तमाम वेबसाइट्स को विज़िट करते जाना है और वहाँ जाके प्रोफाइल आपने क्रिएट करते जाना है और backlinks जो है वो बनाते जाना है। तो जितने ज़्यादा backlinks होंगे उतने ज़्यादा आपकी रैंकिंग के चांसेस जो हैं वो बढ़ जाएंगे, क्योंकि आप देखें कि गूगल के ऊपर जो भी वेबसाइट्स जो पहले पेज पर रैंक कर रही होती हैं उनके, फॉर एग्जांपल अब मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ डिजिटल मार्केटिंग, तो जो भी वेबसाइट्स पहले पेज पर रैंक कर रही हैं उनके बहुत ज़्यादा backlinks हैं, उन्होंने बहुत ज़्यादा backlinks क्रिएट किए हुए हैं जिसकी वजह से वो पहले पेज पर रैंक कर रही हैं। जैसे कि आप देखें इसके पाँच हज़ार नौ सौ आठ backlinks हैं और इसी तरह आठ हज़ार, बारह सौ, पंद्रह हज़ार, एक हज़ार छः सौ तेरह, इसी तरह मुख्तलिफ जो हैं वो backlinks जितने ज़्यादा होंगे, जितने डोमेन अथॉरिटी आपकी बढ़ती जाएगी उतने आपके रैंकिंग के चांसेस जो हैं वो भी बढ़ते जाएंगे। तो ये था एसईओ का जो है वो कंप्लीट कोर्स। और ये कोर्स जो है ये टू दी पॉइंट इसमें मैंने बातें की हैं, ज़्यादा लंबी चौड़ी मैंने बातें नहीं की। यही मेन चीज़ें जो हैं वो यूज़ होती हैं गूगल में रैंक करने के लिए। keyword research होता है, फिर उसके बाद आपने उन कीवर्ड्स को अपनी वेबसाइट के अंदर किस तरह यूटिलाइज़ करना है, फिर उसके बाद आपने backlinks बनाने होते हैं। तो ये तीन सिंपल स्टेप होते हैं। तो मेरा मकसद यही होता है कि मैं जितना हो सके आसानी के साथ आपको ये चीज़ें समझा सकूं। तो उम्मीद करता हूं कि आपको मेरा ये कोर्स जो है वो पसंद आया होगा। तो अगर आपका कोई इस मुतालिक कोई सवाल हो, कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट कोर्स के अंदर।